आप देख रहे हैं News Beat पारस जहांजेब के साथ।
मुस्तफ़ा कुदाल और रिश्वतुल इबाद, ये हो क्या रहा है कराची में और गवर्नर सिंध किसके आदमी हैं? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज News Beat में।
बारह मई जिस किसी ने किलिंग की, चाहे उसका किसी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक हो, उसको हम चौराहे पे लटकाएंगे। हकीम मोहम्मद सईद के वो लोग कुछ नज़र में आ गए हैं। हम इस केस को खेल के ये इन लोगों को टांगना चाहते हैं।
गवर्नर कब से हैं? चौदह सालों से। बारह मई के कातिलों को चौकों पर टांगूंगा मैं। मजे की बात है कि बारह मई करने वाला वही आदमी है। बल्दिया टाउन जैसे सानेहे की असर नौ जैसी इन्वेस्टिगेशन शुरू होगी उसके सिरे जो है वो गवर्नर हाउस में मिलेंगे।
मुस्तफ़ा कमाल अल्ताफ हुसैन पर उस वक्त गरजे बरसे, उस वक्त उनके खिलाफ बोले, उस वक्त उनके पोल खोले जब अल्ताफ हुसैन की ताकत का सूरज पूरी एमक्यूएम पर चमकता था। फिर ये सूरज भी गुरूब हुआ, उनकी ताकत भी कहानी हुई और एक मुत्तहिदा एमक्यूएम की बात भी पुरानी हुई। अब अल्ताफ हुसैन के बाद मुस्तफ़ा कमाल ने एक नए ताकतवर टारगेट का रुख कर लिया है। इस बार निशाना है उनके पुराने दोस्त गवर्नर सिंध इशरतुल इबाद। मुस्तफ़ा कमाल के पास एक बार फिर अंदर की खबरें हैं, एक बार फिर करप्शन के इंकशाफात हैं और बेशुमार सबूतों के दावे हैं। लेकिन क्या अल्ताफ हुसैन से वफादारी की सनद पाने वाले, जनरल परवेज मुशर्रफ की कुर्बत पाने वाले, आसिफ अली जरदारी की नज़र करम में आने वाले, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तवज्जो पाने वाले, दोहरी शहरियत रखने वाले और बाज़बान खुद इस्टेब्लिशमेंट का आदमी होने का दावा करने वाले इशरतुल इबाद पर क्या इन इल्ज़ामात का कोई असर पड़ेगा? क्या उनको गवर्नर बनाने वाली और चौदह साल से इसी मनसब पर फाइज रखने वाली कुव्वतें अब उनके बारे में कुछ सोचेंगी, उनसे कुछ पूछेंगी, उन पर लगने वाले इल्ज़ामात की तहकीकात करेंगी, या फिर मुस्तफ़ा कमाल को कमज़र्फ, घटिया और जहनी बीमार कह देने से गवर्नर सिंध इशरतुल इबाद के दामन पर लगने वाले दाग धुल जाएगा? इशरतुल इबाद कहते हैं कि किसी बेऔकात को बकवास नहीं करने दूंगा, लेकिन वो मुस्तफ़ा कमाल का क्या करेंगे जो उनकी औकात का सोचे बगैर न सिर्फ इल्ज़ामात लगा रहे हैं बल्कि उनके सच्चे होने के दावेदार भी हैं। अब देखना यह है कि इल्ज़ामात की गर्द कैसे बैठेगी और क्या अब भी कोई सियासी धूल में, आ, में पनाह ले सकेगा। देखना यह भी है कि क्या ये नई सूरत हाल कराची की सियासत में किसी नई तब्दीली का पेश खैमा साबित हो सकेगी। इसी पर प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सिक्योरिटी एनालिस्ट जनरल अमजद शुएब साहब ने, साबिक रुकन कौमी असेंबली सरदार नबील गबोल साहब और सीनियर एनालिस्ट हैं जर्नलिस्ट अंसार अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका। आज प्रोग्राम में पीएसपी ने भी हमें ज्वाइन किया था, करना था, लेकिन बाद में उन्होंने ये कहा कि आज उन्होंने किसी भी टॉक शो में नहीं जाने का इरादा किया है, वो नहीं जाएंगे। बहरहाल इस सूरत हाल पर अब हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। देखते रहिएगा News Beat.
नबील गबोल साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, गवर्नर सिंध इशरत उल इबाद ड्यूल नेशनल होने के बावजूद चौदह साल से गवर्नर के मनसब पर हैं। ऐसा क्या कमाल है इनके पास कि आईनो कानून के मुताबिक इन्हें गवर्नर नहीं होना चाहिए, लेकिन वो फिर भी हैं?
देखिए, मैं आपको बताऊं, वो गवर्नर बने कैसे, पहले तो ये बताऊं।
जी
उनको गवर्नर अल्ताफ़ हुसैन बनाना नहीं चाहते थे।
जी
अल्ताफ़ हुसैन से पूछा गया था कि आप तीन नाम दें जिसको गवर्नर बनाना है। सबसे पहला नाम उन्होंने अपनी बीवी का दिया, उस वक्त बीवी थी उनकी।
जी।
दूसरा नाम अपना दिया और तीसरा जो है इशरत इबाद का नाम दिया गया।
बात का
तो कहने का मकसद ये कि इतने अरसे तो उसको आशीर्वाद थी अल्ताफ़ हुसैन की, बाद में किसी और को वो अच्छे लग गए, उसके बाद फिर वो जिसको अच्छे लगे वो भी चले गए। तो पता नहीं ऐसा क्या करिश्मा वो करते हैं कि जो जो आता रहता है, हाँ
सर, आप कह रहे हैं किसी और को जनरल परवेज मुशर्रफ, आसिफ अली जरदारी, अब मियां नवाज शरीफ, लगता है वो सभी को अच्छे लगते हैं, सब उनसे खुश हैं और वो सबके लिए बेहतरीन है।
सब, लेकिन अब नहीं है, लेकिन अब नहीं है।
कोई और बंदा नहीं है इस मनसब के लिए या कुछ खास खिदमात है इनकी गवर्नर साहब की?
अब मैं वही कह रहा हूं पारस, अब जो भी है उसको अब इशरत इबाद पसंद नहीं है। अब जो कोई भी है, जो जिसके भी हाथ में आप नवाज शरीफ कहते हैं, चले नवाज शरीफ, हाँ हाँ, नहीं ना, आप वो देखें एस्टेब्लिशमेंट क्या है, अव्वल तो ये तो बड़ा लंबा डिबेट है, कौन सी है और क्या है।
हम्म वो कहते हैं मैं एस्टेब्लिशमेंट हूँ। हाँ, कौन सी एस्टेब्लिशमेंट है? हम्म आपको क्या समझ आ रहा है?
मैं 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 समझता हूँ कि अब इशरत इबाद साहब का टाइम आ गया कि वो गवर्नर हाउस छोड़ दे और वो एम क्यू एम पाकिस्तान को ज्वाइन करे।
हम्म ठीक, किसको ज्वाइन करें?
मैं नहीं समझता हूँ एम क्यू एम को, पाकिस्तान, हाँ ज्वाइन करे।
एमक्यूएम पाकिस्तान को ज्वाइन करें। ठीक, क्या वो इस वक्त मियां नवाज शरीफ के नुमाइंदे हैं?
मियाँ नवाज शरीफ साहब जो है उनके नुमाइंदे अल्ताफ़ हुसैन है। मियाँ नवाज शरीफ इस वक्त अल्ताफ़ हुसैन को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं।
आप नहीं देख रहे कि जो गवर्नर साहब हैं वो अल्ताफ हुसैन की वकालत कर रहे हैं? वो कह रहे हैं कि उन्होंने अभी कहा कि मेरा मोहसिन है, उनके ख्यालात जानने के बावजूद पाकिस्तान के बारे में।
थे ना, थे मोहसिन तो मोहसिन तो है कि वह गवर्नर बनाया ना, मेजर कलीम केस में होते हुए भी उनको गवर्नर बनाया गया।
हाँ
वो तो खैर एक लंबी डिबेट है। अब जो है इस वक्त प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब जो है वो अल्ताफ़ हुसैन को रिवाइव करना चाहते हैं और एक ही मकसद है, वही जो सिरिल का डॉन वाला जो न्यूज़ है, दोनों नेक्सस मिलते हैं, सिर्फ और सिर्फ इस एंटी एस्टेब्लिशमेंट सोच की वजह से वो मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं नवाज शरीफ साहब।
हम्म हम्म ठीक ठीक ठीक,
तो मैं समझता हूं कि अभी इशरत इबाद साहब जो है उन्होंने फारूक सत्तार साहब से हाथ मिला लिया है और उनसे बिल्कुल हाथ मिला लिया और उन्होंने आपस में बैठ के ये तय किया अब हम एम क्यू एम को चलाएंगे, जिस पर जिस पर मुस्तफ़ा कमाल को बहुत नाराज़गी हुई, गुस्सा आ गया और उन लोगों पर भी गुस्सा आ गया कि यार आपने हमें ये तो कहकर नहीं लाया था कि ये सब कुछ होगा एक दिन हमारे साथ।
मिला लिया, ठीक, गुस्सा आ गया उन्हें। हाँ ठीक। क्या मियां नवाज शरीफ अल्ताफ हुसैन के साथ राब्ते में हैं इस वक्त?
बिल्कुल है, लेकिन डायरेक्टली खुद नहीं आ, मैं समझता हूँ अपने किसी एक राइट हैंड आदमी।
हम्म। आपका ताल्लुक कराची से है, आप कराची के मसाइल को समझते हैं, वसाइल को आप जानते हैं, वहाँ की सियासत को आप जानते हैं नबील गबोल साहब। मुस्तफ़ा कमाल जो बात कह रहे हैं, वैसे इसके बारे में आपका क्या ख्याल है कि कराची के जो मसाइल हैं उसमें क्या गवर्नर सिंध इशरतुल इबाद का हाथ है या सिर्फ इनकी लापरवाही है या सिर्फ कोशिश है कि बस सब खुश रहें और मैं गवर्नर बना रहा हूँ?
मैं इतना जानता हूँ कि गवर्नर साहब के इल्म में सब कुछ है जो भी हुआ है बारह तेरह साल में, जो कि अभी वो खुद कह भी रहे हैं, तो इनकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए।
हम्म। ठीक।
बारह मई के उन्होंने हवाले से बात की, उन्होंने बल्दिया टाउन पे बात की, उन्होंने सब केसेस पे बात की।
हम्म। सारे केसेस पे बात की उन्होंने, बल्दिया टाउन फैक्ट्री फैक्ट्री पे बात की। ठीक है।
इसका इलम मतलब था ये है कि इलम उनको था, लेकिन उन्होंने डेलिबरेटली जो है इसको छुपाया।
हम्म। क्यों? मैं इन सब पे जरा एक एक करके आपसे बात करूंगी, लेकिन जब मुस्तफ़ा कमाल अलम बगावत बुलंद करके आए थे उस वक्त उन्होंने कहा कराची का एक नासूर उन्हें नजर आ रहा था कि वो जिसका नाम था अल्ताफ हुसैन, अब दो नासूर नजर आ रहे हैं, अल्ताफ हुसैन और इशरतुल इबाद।
तो
तो ये उस वक्त में मुस्तफ़ा कमाल को वैसे इशरतुल इबाद के कारनामे और बकौल मुस्तफ़ा कमाल काले करतूत इनके नजर क्यों नहीं आए, अब क्यों आ रहे हैं? क्या इनको कुछ उम्मीदें थी इशरतुल इबाद साहब से मुस्तफ़ा कमाल को?
जैसे ही दुबई से आए तो सबसे पहले वो गवर्नर हाउस गए।
हम्म।
मुझे आप बताएं कि दुबई से लैंड होने के बाद वो जाते हैं इशरत लिबास से मिलने, गवर्नर हाउस गए थे।
ठीक है, हाँ, वो तो कह रहे थे वैसे हम गए नहीं, हमारी मुलाकात ही नहीं हुई।
अब वो जो कुछ कहें, जो मेरी इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको बता रहा हूँ।
पक्की इंफॉर्मेशन है आपके पास,
मेरी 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 इन्फॉर्मेशन पक्की होती है, आपने देख लिया।
यानी कि उम्मीदें थी, यानी कि उम्मीदें थी गवर्नर से, तो वो उम्मीदें पूरी क्यों नहीं हो सकी?
हाँ, उम्मीदें बहुत थी, उम्मीदें बहुत थी, पूरे नहीं हो सके। देखें, हमारे मुल्क के अंदर आपको पता है कि बहुत सारी कुव्वतें जो कि पॉलिटिक्स करती हैं, तो हर हर किसी का अपना एक चॉइस होता है।
हम्म। एस्टेब्लिशमेंट सर घुमा फिरा के क्यों सीधा सीधा बता दें।
मैं एस्टेब्लिशमेंट किसको कहते हैं, मुझे ये पता है एस्टेब्लिशमेंट किसको कहते हैं। गवर्नर सिंध कहता है मैं एस्टेब्लिशमेंट हूँ, मैं खुद ही एस्टेब्लिशमेंट हूँ।
नहीं, एक एक इशरतुल इबाद वाली एस्टेब्लिशमेंट है, एक मुस्तफ़ा कमाल वाली एस्टेब्लिशमेंट है, एस्टेब्लिशमेंट भी तो बहुत सारी है ना, तो कौन सी एस्टेब्लिशमेंट?
एक मुस्तफ़ा कमाल की है, एक फारूक सत्तार की है, एक हाँ, तो एस्टेब्लिशमेंट मैंने कहा ना बहुत सारे हैं <laughs> लेकिन ये एक लंबी डिबेट है।
ठीक,
मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि इशरत लिबास साहब का अब टाइम आ गया गवर्नर हाउस छोड़ने का।
बिल्कुल ठीक। तो अब मुस्तफ़ा कमाल ने फिर ये सोच लिया कि एक एक करके जो है उन्होंने सबको टारगेट करना है। वैसे दूसरों को मुस्तफ़ा कमाल बड़ा मशवरा देते हैं कि पूरा सच बोलो, सच बोलना चाहिए, और खुद जो सच है वो किश्तों में सामने ला रहे हैं, क्यों?
मुस्तफ़ा कमाल ने उस वक्त सच क्यों नहीं बोला जब वो इशरत लिबास साहब से मिलते थे? अभी मुस्तफ़ा कमाल ने उस वक्त क्यों सच बोला जब फारूक सत्तार और इशरत लिबास की मीटिंग हुई?
हम्म, बिल्कुल ठीक। ये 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 सवाल अंसार अब्बासी साहब, वैसे क्यों इस वक्त ये सच नहीं बोले गए और आपके ख्याल में अब ऐसा क्या हुआ है कि जो मुस्तफ़ा कमाल हैं वो इशरतुल इबाद साहब के पोल खोल रहे हैं, उनको बेनकाब करना उन्होंने शुरू कर दिया है?
तो देखें ना, ये चीज़ें गलत है।
क्या आपके ख्याल में मुस्तफ़ा कमाल जो हैं वो किसी फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं या फिर ये महाजिर मैंडेट की क़यादत का असल झगड़ा है?
देखें, मेरी ज़ाती राय में एक तो जिस तरह आपने कहा गवर्नर साहब कहते हैं कि ज़ाहिर है मैं इस्टेब्लिशमेंट को रिप्रेजेंट करता हूँ, बल्कि हूँ ही इस्टेब्लिशमेंट का आदमी, और उन्होंने बड़ा अच्छा कनेक्शन जोड़ा प्रेसिडेंट के साथ, और वो फिर वो चूँकि वो कमांडर इन चीफ या व्हाट जो भी हैं आर्मी के, तो इसलिए मैं भी इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा हूँ।
आदमी हूँ, बिल्कुल सदर के साथ, बिल्कुल आर्मी चीफ का भी नाम लिया, वो भी उनके।
तो तो जहाँ तक पाक सरज़मीन पार्टी का ताल्लुक है, उसके बारे में भी नॉर्मली जनरली यही कहा जाता है कि जो असल सियासत करते हैं, जिनको इनका नाम नहीं लिया इस्टेब्लिशमेंट, कि जी उनके इशारे पे आए, उन उन्होंने ही इनको यहाँ पे लेके आए।
हम्म हम्म
देखें, मैं ये समझता हूँ कि जब ये सारी एफर्ट एक जो फोकस्ड एफर्ट थी और जिसको मैं कंटेस्ट नहीं करता, मैं उसकी हमायत करता हूँ, जिसकी भी थी कि हमने माइनस अल्ताफ़ फार्मूला करना है कराची में, ताकि अल्ताफ़ हुसैन साहब की पॉलिटिक्स से लोगों को एतराज़ था कि वहाँ पे टेररिज्म था, वहाँ पे भत्ता हो रही थी, ये सारा कुछ।
हम्म जी जी जी
तो जब माइनस अल्ताफ़ आप करने जा रहे थे और जो कि अल्ताफ़ हुसैन ने ख़ुद ही कर दिया, जो जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नारा लगा के, नहीं नहीं मैं एक और बात मैं कह रहा हूँ कि जो फिर इस्टेब्लिशमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं लोग, या जो भी उनसे पॉलिटिक्स करवा रहे हैं, या जो जिनके बिहाफ के ऊपर वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, तो फिर ये जो डिवीजन्स के ऊपर डिवीजन्स होती जा रही है ना, तो ये अल्ताफ़ हुसैन को पावरफुल करेंगी, ये मैं आपको बता दूँ।
जी, लेकिन ये गवर्नर साहब तो लगता है प्लस करने जा रहे हैं। जी, इसका मतलब आप एग्री करें नबील गबोल साहब की बात से जो वो कर रहे हैं?
टुवर्ड्स मैं मैं आपको बताऊं कि अगर आपने डिवीजन्स के ऊपर डिवीजन्स क्रिएट करनी है <clears throat> तो तो फिर पावरफुल अल्टीमेटली जाकर अल्ताफ़ हुसैन होगा, जो कि बड़ा नुकसान है कराची का, पाकिस्तान का। तो बजाय इसके कि आप इन इनमें डिवीजन्स डिवीजन्स पैदा करते हैं, आप इनको जोड़ जोड़ने की कोशिश क्यों नहीं कर देते?
अच्छा सर, गबोल साहब के मुताबिक ये सब ऐसा मियां नवाज शरीफ चाह रहे हैं, क्या आप भी यही समझते हैं? चूंकि कहा ना इशरत उल ने कि अल्ताफ हुसैन मेरे मोहसिन हैं, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि मोहसिन के लिए फिर वो राह हमवार कर रहे हैं?
देखिए, मुझे नहीं पता प्राइम मिनिस्टर, नहीं नहीं ऑनेस्टली प्राइम मिनिस्टर मुझे नहीं पता पता लेकिन अगर प्राइम मिनिस्टर ये कर रहे हैं, इनकी इन्फॉर्मेशन है, अगर ये वो सही है, तो मेरा ख्याल है कि इससे बड़ी डिसर्विस पाकिस्तान की नहीं हो सकती।
पता है सर,
मैं यही कह रहा हूँ, जो भी कर रहा है ना, जो भी अल्ताफ़ हुसैन को मजबूत कर रहा है, वो डिस जो भी कोई कर रहा है, देखें देखें मेरा ख्याल है देखें मेरा ख्याल है कि मैं आपको ऑनेस्टली वैसे बताऊं, मेरा नहीं मेरा नहीं ख्याल कि इस्टेब्लिशमेंट चाहेगी कि अल्ताफ़ हुसैन मजबूत हो, मेरा नहीं ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर चाहेंगे कि अल्ताफ़ हुसैन मजबूत हो, not at all.
आपके ख्याल में कौन कर रहा है? आपके आपके ख्याल में, आपकी राय में कौन कर रहा है? ठीक,
लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये कोई अगर सोचता है ना कि आप एम क्यू एम को टुकड़ों टुकड़ों में कर दें तो इससे एम क्यू एम ख़त्म हो जाएगी।
ठीक,
मैं कह रहा हूँ कि उस इस किस्म की पॉलिटिक्स, इस किस्म की पॉलिसी नहीं, ये पॉलिसी जो है, ये जो है ये फ्लॉड है, ये फ़ायदा देगी अल्ताफ़ हुसैन को।
माइंडसेट ये। हम्म सर, आपने एस्टेब्लिशमेंट का नाम लिया, मसला ये है तो एस्टेब्लिशमेंट भी काफी डिविजन्स हो गई है ना, अब कौन सी वाली एस्टेब्लिशमेंट?
एस्टेब्लिशमेंट की बात इनसे पूछे, जनरल साहब को ज़्यादा पता है।
मैं मैं बिल्कुल जन साहब की तरफ आती हूँ, लेकिन एक बात, एस्टेब्लिशमेंट का जो नाम लिया इशरत उल साहब ने, ये क्या ख्याल है? वो ये बताना चाह रहे हैं कि उनको किसी का डर नहीं है या वो किसी से डरेंगे नहीं, और ये जो एस्टेब्लिशमेंट का या मुअज़्ज़िज़ शख्सियात का नाम ले रहे हैं, क्या इसके पीछे छुपने की कोशिश कर रहे हैं अंसार अब्बासी साहब?
नहीं, मेरा ख्याल है कि देखें, वो चूँकि वो उनका जो इनकाउंटर था वो अगेंस्ट था पाक सरज़मीन पार्टी।
जी
पाक सरज़मीन पार्टी के बारे में इंप्रेशन ये है कि वो इस्टेब्लिशमेंट लेके आई है।
ठीक है,
सो जब आप इस्टेब्लिशमेंट के किसी फिगर को आप काउंटर करेंगे तो फिर आप इस्टेब्लिशमेंट को रेफर करेंगे तो फिर थोड़ा सा बैलेंस लगे।
लेकिन इशरत उल साहब ने कहा ना मैं एस्टेब्लिशमेंट का आदमी हूँ, वो नहीं है।
लेकिन मैं लेकिन मैं आपको ऑनेस्ट से बताऊं, मेरी ज़ाती राय में जैसा भी था, जैसे भी अपॉइंटमेंट इनकी हुई थी, पहले ज़ाहिर है अल्ताफ़ हुसैन की वजह से ये रहे, फिर जरदारी साहब और फिर अभी भी।
सर मैं आगे बढ़ती हूँ, वैसे हैरत की बात नहीं है कि इतना बड़ा मन,
लेकिन मैं आपको बताऊं, मैं इनको इनको मीडिया में नहीं आना चाहिए, मेरी ज़ाती राय में इनको मीडिया में नहीं आना चाहिए था।
हाँ
ठीक है, जो बात कह दी कह दी और आपने ज़्यादा ज़्यादा एक प्रेस रिलीज दे दी दे दी, आपको मीडिया पर नहीं आना चाहिए।
यही एतराज़ किया जा रहा है कुछ पार्टीज की जानिब से भी, लेकिन क्या ये हैरत की बात नहीं है कि बड़ा मनसब और फिर इतने संगीन इल्जाम, क्या ये बात एस्टेब्लिशमेंट को नजर नहीं आई वैसे?
मैं ये कहता हूँ, देखिए ये नहीं आना चाहिए था, लेकिन एक इल्ज़ाम के बारे में, मैं मई ट्वेल्व के बारे में मुझे पता है, शकील दुरानी साहब उस वक्त चीफ सेक्रेटरी थे, शकील दुरानी साहब, और मेरा उनसे बड़ा अच्छा ताल्लुक है।
सर मैं आती हूँ उस पर, हम्म ठीक, मैंने इस पे जरा आपसे डिटेल में बात करनी है, इसलिए मैंने नबील गबोल साहब को भी कहा था, लेकिन जरा एस्टेब्लिशमेंट की बात जरा जनरल साहब से कर लेते हैं।
और जी जी चलें बाद में, ठीक,
जनरल साहब, आपके ख्याल में जो गवर्नर इशरत उल इबाद हैं वो इस वक्त किसको सर्व कर रहे हैं, और क्या एस्टेब्लिशमेंट वाकई ऐसे आदमी रखती है जैसे बकौल मुस्तफ़ा कमाल के करप्शन में हाथ नहीं धोए पूरे नहाए, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट को नजर ही नहीं आया, पता ही नहीं चला।
देखिए, पहली बात यह है कि ये हमें ज़हन में रखना चाहिए कि हम बहुत दफ़ा बहुत सारी चीज़ों के पीछे इस्टेब्लिशमेंट कह चुके हैं, हमें आदत पड़ गई इस बात की, फैशन कह लें ये आदत पड़ गई, इससे बहुत सारे मामला हल होते हैं।
हम्म फैशन है
हम मसलन नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट का नाम इसलिए लेती है कि उससे उनकी करप्शन छुप जाती है और सियासतदान इकट्ठे हो जाते हैं।
जी।
मिसाल के तौर पे आप धरने के दिनों की बात ले लें, धरने के दिनों में जब उन्होंने कहा कि इनके पीछे खुफिया हाथ है, एस्टेब्लिशमेंट की बात हो गई, तो किसी सियासतदान ने, किसी पार्लियामेंटेरियन ने पार्लियामेंट से उनसे इनके जराइम के बारे में नहीं पूछा। उनको ये नहीं कहा कि कादरी के चौदह आदमी आपने मारे और क्या उसको छिहत्तर दिन के धरने की जरूरत है कि एफ I R दर्ज कराने के लिए?
हम्म जी
शर्म नहीं आती उस मुल्क के लोगों को जहां ये हालत हो।
जी जी।
फिर ये कि आपने चार सीटों का उसने कहा जी खोल दें इमरान खान ने, तो आपको क्या तकलीफ है, क्यों नहीं आप खोल देते? उसके लिए 126 दिन के धरने की जरूरत है। ये धरना किसी ने, मतलब ये इनको एस्टेब्लिशमेंट ने कहा था कि आप चौदह आदमी मार दें और फिर एफ I R ना दर्ज करें। ये एस्टेब्लिशमेंट ने इनको कहा था कि जी आप चार सीटें ना खोलें।
हम्म
ये काम अपनी करतूतें हैं, लेकिन उन करतूतों पे पर्दा पड़ जाता है जब आप कहते हैं फलां के पीछे एस्टेब्लिशमेंट है।
लेकिन कराची में एस्टेब्लिशमेंट का नाम इस्तेमाल हो रहा है, तो ये कौन सी एस्टेब्लिशमेंट है सर?
मैं ये कहता हूं करता रहे कोई, देखिए करता रहे, लेकिन अगर एस्टेब्लिशमेंट आपको कहती है कि भाई हम किसी के पीछे नहीं, चीफ ऑफ आर्मी staff ने, ओहो, गवर्नर ने प्रेसिडेंट के साथ जोड़ा आपको, गवर्नर ने प्रेसिडेंट के साथ जोड़ा है।
सर गवर्नर गवर्नर कहे तो फिर तो सीरियस लेना चाहिए ना इस चीज को।
लेकिन मैं आपको बातें बताऊं, एक वक्त पे जनरल मुशर्रफ साहब थे, नौ कत्ल के केसेस थे इस आदमी के ऊपर और मुशर्रफ साहब ने छोड़ दिए।
हम्म जी जी अब कहा जा रहा है तीस है, कत्ल के नहीं वैसे दूसरे मुकदमा, हाँ कत्ल का भी है जी।
नहीं और नहीं, नौ कत्ल के थे, नौ कत्ल के थे। मैं बताता हूं ना कि ये लोग कितने क्रिमिनल हैं अंदर से, इनकी क्रिमिनल एक्टिविटीज छुपी हुई नहीं है। ये जब तक इनको एमक्यूएम से निकाला नहीं गया, ये जितने कातिल और लोग वहां पे ये करते थे, अक्सर को ये पनाह गवर्नर हाउस में दिया करते थे।
क्रिमिनल को इस्तेमाल तो सबने किया ना सर, कहा यह जा रहा है, क्यों कैसे छोड़ दें?
वो किया तो छोड़ देना उस किस्से को, वो तो अपनी नहीं, वो अलग किस्सा है। अब आप देखें
अपॉइंटेड बाय जनरल मुशर्रफ,
देखें
ना, मैं तो उसकी बात आपको देखें ना, ये तो मैंने खुद कहा है कि भाई मुशर्रफ, ये
हाँ ज़ाहिर है, हाँ
जी
बात आपको एडिशनल नहीं कर रहे, ये चीज आप ज़हन में
नहीं नहीं मैं वैसे कह रहा हूँ अंडरलाइन होना चाहिए।
वैसे एस्टेब्लिशमेंट अगर क्लियर कर देती अपनी पोजीशन,
रखें। मेरी बात सुनिए, ये ये बात आप नहीं, एस्टेब्लिशमेंट ने किसी भी चीज में अपनी, ये एस्टेब्लिशमेंट ने पोजीशन
इशरत बात कह रहे हैं मैं एस्टेब्लिशमेंट का आदमी हूँ, एस्टेब्लिशमेंट को क्या क्लियर नहीं करना चाहिए था इस बारे में, जरूरत नहीं है उनको सूरत हाल की।
नहीं हो, लेकिन उसने बात कह दिया कि जी मेरा ताल्लुक सदर से है, वो तो उसने खुद क्लैरिफिकेशन दे दी ना, वो आप क्यों बोलती हैं? अब चीज ये है कि ये कहना कि जी वो वो फलां का बंदा, ये एक आदमी क्रिमिनल है और उसको हर किसी ने एक्सेप्ट किया है, उसका सबको पता है कि ये अंदर खानी ये क्रिमिनल्स को पनाह भी देता रहा है।
ठीक। ठीक। हाँ।
आज वो कह रहा है कि जी मुझे पता है कि वो वहाँ पे वो जो फैक्ट्री में आग लगी थी वो किसने लगाई थी, बल्दिया वाला केस किसने किया था।
बल्दिया। हम्म ठीक।
आज वो कहता है कि मैं फलां को भी जानता हूँ, ये भी जानता हूँ। मैं आप देखिए, सौलत मिर्जा ने इसका नहीं बताया था, अजमल पहाड़ी ने इसके बारे में स्टेटमेंट दी, उसकी Interrogation हुई जेआईटी में, इसकी उसने करतूतें नहीं बताई थी।
जी जी। हम्म।
क्यों हम लेके बैठे रहे?
तो नजर क्यों नहीं आ रहा था पहले?
असल किस्सा क्या है? असल किस्सा क्या है कि इस पाकिस्तान में हर क्रिमिनल को तहफ़्फ़ुज़ है, कुछ नहीं होगा। क्या जुल्फिकार मिर्जा ने इनकी सारी करतूतें नहीं बताई थी?
जी।
क्या उसने जरदारी के बारे में सारे भेद नहीं खोले?
आजकल वो भी गायब है। हम्म।
मैं तो यही कहता हूं, जब होगा कुछ नहीं, देखो एक आदमी एक आदमी अब जुल्फिकार मिर्जा के पीछे भी एस्टेब्लिशमेंट थी भी, एक आदमी भेद खोलता है, आप उसका करना कुछ नहीं चाहते तो वो अपनी जान बचाएगा फिर जाके।
एक वक्त में कोई निकल के सामने आता है, इंकशाफात करता है, फिर पता नहीं कहाँ चला जाता है। ठीक।
इस जब आके मुस्तफ़ा कमाल ने यहां कहा कि जी ये सारे रॉ के एजेंट हैं, ये मुल्क
जी। इनको अब कहा है, इशरतुल इबाद को पहले नहीं कहा था।
ठीक है, लेकिन बहुत सारों का कहा। अब चीज ये है कि ये नेशनल सिक्योरिटी का मसला है।
जी।
सबसे पहले तो मुस्तफ़ा कमाल को पकड़ना चाहिए था कि भाई मेरे तू तीन साल उनके साथ शामिल रहा है, मीटिंग हुई दुबई में तीन साल पहले, वो माफी मांगने का तो मतलब ये हुआ ना कि इस तरह मियां नवाज शरीफ साहब, सारे जरदारी साहब जिन्होंने अरबों बाहर रखा वो माफी मांग लें, ये ये बात दुरुस्त नहीं है।
वो रो के माफी मांग ली, वो कह रहे कौम से माफी मांग रही हूँ वो। ठीक। मुस्तफ़ा कमाल ने बहरहाल चार डिमांड्स रखी हैं अब इशरतुल इबाद के लिए कि ईसीएल में डालो, गिरफ्तार करो, ब्रिटिश पासपोर्ट दिखाओ अवाम को।
The point is के देखिए पारस, एक चीज है, एक चीज वाज़ेह है, दिखावे का काम चौधरी निसार ने किया था।
हम्म
शुरू में उन्होंने एक्टिविटीज, हम जी एफ आई ए को कह दिए, किधर गई वो बात? असल काम ये होता है जब भी कभी नेशनल सिक्योरिटी का इशू आता है, वो आपको ये कहता है, उसका तरीकाकार ये है कि उन इंडिविजुअल्स को आप पकड़ के प्रॉपरली Interrogation करते हैं, अरेस्ट ना करें लेकिन उनको डेली हाजिर करके उनकी Interrogation होती है।
ठीक। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि सारे पोल जानने के लिए या खुलवाने के लिए पहले मुस्तफ़ा कमाल को पकड़ें और फिर वो बताएंगे अल्ताफ हुसैन के बारे में भी और इशरतुल इबाद के बारे में।
अगर अगर हम उन देखें 92 के 92 के ऑपरेशन में मैं जीओसी मैं मेजर जनरल था, मैं जीओसी जीओसी था, मेरे ट्रुप से 92 के ऑपरेशन में वहां पे उन्नीस सौ बानवे से हमें पता था कि इनके लिंक है। हम कहते थे तो ये कहते थे कि जी ये ये आप ऐसे कह रहे हैं, ये दुश्मनी है, हमें दीवार के साथ लगाया जा रहा है, हमारे ऊपर इल्जाम हैं, कोई मानता नहीं था।
ठीक। ठीक। सही।
अब बात यह है कि अब उनके अंदर के लोग जो हैं वो भेद खोलने शुरू हुए। हमें सब पता था कि ये सारे क्राइम्स ये लोग करते हैं।
ठीक है,
अब जब उन्हीं के बंदे या ये क्रिमिनल्स एक्टिविटीज अपनी सारी सामने ला रहे हैं तो क्यों नहीं हुकूमत हिलती, क्यों नहीं इनकी तहकीकात होती?
बिल्कुल सही बात है। क्यों नहीं, आपके ख्याल में क्यों हुकूमत नहीं हिलती है? और बारह में
ये चीज एक मैं आखिरी बात यहां पे कर दूं, मैं नबील गबोल की बात को सपोर्ट करता हूं। आज इशरतुल इबाद और अल्ताफ हुसैन और नवाज शरीफ और जरदारी, ये सब एक पेज में है।
एक है, सब मिले हुए हैं।
और क्या चीज है, इख्तलाफ कहां पे है? जहां आके पाकिस्तान आर्मी के साथ इख्तलाफ हुआ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जोर लगाता रहा कि जी मैंने करप्शन और टेररिज्म का नेक्सस तोड़ना है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये चीज हड्डी बन गई लोगों के गले में।
ठीक।
दो महीने से उसने ये कहना छोड़ दिया क्योंकि जब सवाए एक पार्टी के बाकी पूरी कौमी पार्टियां आपकी एक पेज में वो एक तरफ हैं कि भाई ये करप्शन वाली बात ना करो, तो फिर आप अपनी पूरी कौम के साथ तो टक्कर नहीं ले सकते।
कहते हैं पार्लियामेंट में किसी और का नेक्सस है। अच्छा गबोल साहब, आप फिर इस पे क्या आपकी राय? दूसरा सर, बारह मई की आपने अभी बात की थी ना, बारह मई में सिटी नाजिम मुस्तफ़ा कमाल थे, मुशीर दाखिला वो वसीम अख्तर थे और जो गवर्नर सिंध है वो इशरतुल इबाद थे। तो अगर दोबारा तहकीकात होती हैं तो जेन्युइन तहकीकात अगर होती हैं तो क्या ख्याल है कि इसकी लपेट में कौन कौन आएगा, फिर कौ, कौन चौराहों पर टंगेगा? क्योंकि ये सब तो एक दूसरे को टांगने पर के मूड में लग रहे हैं।
देखिए, अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क के अंदर किसी का भी एहतसाब नहीं हुआ है।
हम्म
एहतसाब की अगर आप बात करेंगे बारह में तो फिर प्रेसिडेंट मुशर्रफ मेन अक्यूज तो वही है।
हो बिल्कुल।
ठीक,
उनके ऑर्डर्स पे ही उन्होंने अल्ताफ़ हुसैन को पर्सनली फ़ोन करके कहा कि इसको बाहर नहीं आना चाहिए चौधरी इफ्तिखार को।
जी
और फिर एक मीटिंग हुई गवर्नर हाउस में, और उस गवर्नर हाउस में प्लान किया गया किस तरीके से रोकना है। तो देखें, ये सारी चीज़ें हम बैठ के गवर्नर पे केसेस थे, सब कुछ थे, उनके बारह मई के लपेट में दो तो आ चुके हैं, गवर्नर साहब भी आएंगे और आ, हमारे मुशर्रफ साहब भी आएंगे, लेकिन मुशर्रफ साहब को बचा जाएंगे जिस तरीके से अभी बच उनको बचाया गया है, इसी तरह तो बस क्योंकि वो एक देखें हमारे मुल्क में एक जनरल का एहतसाब नहीं हो सकता है।
बारह मई की लपेट में कौन कौन आएगा आपके ख्याल में? हम्म ठीक, मुशर्रफ साहब पे जिम्मेदारी डाल दी। हाँ अच्छा, हम्म बचाने की खास वजह कोई? हम्म
जनरल साहब बैठे हुए हैं अबव the law
मुझे ज़रा इस पे कहने की इजाज़त दें।
जी जी बिल्कुल। एक और पूछ लूं बात जी, एक तो बारह मई की बात आपने की सर, दूसरा जो अभी जिक्र हुआ सानेहा बल्दिया फैक्ट्री का, उसमें तकरीबन तीन सौ के करीब लोग जिंदा जल गए।
ना, मतलब नहीं, मैं आप देखें जो कौम अपने 280 लोगों को, वो भी कौन 280 जो मजदूर हों, उनको बत्ता के नाम पर, बत्ते के नाम पर जलाया गया है और खामोश होकर आपका जेआईटी रिपोर्ट है, आपके पास प्रूफ है कि किसने जलाया और आप उस पर खामोश हैं क्योंकि आपको सियासी कोई फायदे लेने हैं इनसे, तो सबसे बड़े गुनहगार जो है ना ये हुक्मरान है।
हम्म बिल्कुल। हम्म गबोल साहब, ये जिंदा लोगों को और इनकी जो खाक है इसको इसको इंसाफ कब मिलेगा? मुस्तफ़ा कमाल तो कह रहे हैं कि इसकी तहकीकात भी आप गवर्नर इशरतुल इबाद से करें।
नहीं मिलेगा, मिलेगा कब मिलेगा, क्या नहीं मिलेगा?
अच्छा, अब देखें, आप भी एस्टेब्लिशमेंट की आ, आप आप कहते हैं ना कराची में एस्टेब्लिशमेंट है, मैं कहता हूं कराची में एस्टेब्लिशमेंट काम कर रही है।
इतनी जेआईटीज बनी अभी आपने भी जिक्र किया, तहकीकात हुई, गवर्नर का किरदार क्यों नहीं सामने आया पहले?
क्या काम कर रही है कराची में एस्टेब्लिशमेंट? ये काम कर रही है कि इन सब का खात्मा कर रही है, जो क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने ये ये भत्ता जलाना मजदूरों को, ये सब उनका खात्मा कर रही है, उनको रोका जा रहा है, एस्टेब्लिशमेंट को कमज़ोर किया जा रहा है, उनको कहा जा रहा है ये ऑपरेशन बंद करो, अगर ऑपरेशन बंद नहीं किया तो हम उसके रिएक्शन में ये कर देंगे तो वो कर देंगे, बहुत सारे थ्रेटनिंग।
हम्म ठीक
और फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो है मोदी को खुश करने के लिए या एस्टेब्लिशमेंट के नाराजगी में वो फिर इस तरह की हरकतें करते हैं जो अभी वो कर रहे हैं। तो ये कौन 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 कौम कौम से इंसाफ कर रहा है?
ठीक है। अभी आपने जेआईटीज का नाम लिया, अब ये जो दो सानेहात पे हमने बात कर रहे हैं हम, ये बल्दिया फैक्ट्री और बारह मई पे, इसकी जेआईटीज बन चुकी है ना, तहकीकात हो रही हैं, तो इसमें गवर्नर का जो किरदार है ये पहले सामने क्यों नहीं आया?
इसलिए भी है क्योंकि देखें गवर्नर को हर कोई पाल रहा था।
मतलब आपको
मफादात।
नहीं नहीं, उसके अलावा भी अब भी तो लोग नहीं कह रहे ना, अब
पता है मफादात के लिए।
हम्म।
तो अब भी इनके लोग कह रहे हैं।
सर अभी तक पाल रहे हैं।
अब वो बातें जो मुस्तफ़ा कमाल बता रहे
नहीं नहीं पाल, वही
सर अभी तक पाल
हैं।
मैं कह रहा हूं कि अब भी इनके लोग बोल रहे हैं, किसी और ने तो नहीं किया।
रहे हैं। इन्हीं के लोग बोल रहे हैं। हाँ किसी और।
और जो पाल रहे हैं वो आप देखेंगे इनकी कोई इंक्वायरी, कोई कुछ पकड़ दकड़ नहीं होगी। अगर होनी होती तो जब जुल्फिकार मिर्जा ने इल्जाम लगाए तो उस वक्त हो जाती, वो ये नहीं हुई।
कह रहे जनरल का एहतसाब भी नहीं हो सकता। आपने जरा उस पर वन लाइनर दे दें फिर अब्बासी साहब।
लेकिन हाँ, वो मैं उसका जवाब दे दूं, उसका मैं उसका मैं एक जवाब दे दूं, वो ये है कि देखें जनरल मुशर्रफ का एहतसाब जहां तक होना था, जहां उसकी जो जो इमरजेंसी लगाई थी जिसके सिलसिले में आर्टिकल सिक्स का केस था, वो बिल्कुल चल जाना था अगर आप उनमें जो सिविलियन इन्वॉल्व थे उनको प्रोटेक्शन ना देते।
जी। हम्म। जी जी जी। हम्म।
ये सारा किस्सा जहाँ पे ख़राब हुआ है, ये मियाँ साहब ने टेक ओवर करते हुए ये कहा था कि मैंने इसको जगह दिखानी और मैंने ये लोगों ने लीक आउट कर दी थी ये बातें जो उन्होंने।
ठीक। हाँ।
अब चीज़ ये है कि अगर आप वेंडेटा सिर्फ एक आदमी के लिए रखें, और मैं हमेशा कहता हूं कि जैसे जनरल बेग का केस केस हुआ था, उसमें आर्मी का यूनैनिमस था कि जी जनरल बेग का ट्रायल होना चाहिए।
हम्म।
ये सारी डिस्कस हुई चीज़ वहाँ पे, और पूरा हम सारे उस वक्त जनरल ऑफिसर्स के साथ जनरल वहीद काकड़ ने डिस्कस किया, हमारा यूनैनिमस डिसीजन था कि होना चाहिए, बेनज़ीर को बेनज़ीर गवर्नमेंट को ख़त लिखें और उनमें उसमें कहें कि जिन्होंने पैसे वसूल किए उनका भी ट्रायल करें।
ठीक। असगर खान के साथ भी पेंडिंग है सर।
लेकिन लेकिन हुकूमत ये नहीं करना चाहती थी।
जी।
चुनाचे चुनाचे मैं बता दूं, चुनाचे रात के अंधेरे में नसीरुल्लाह बाबर और इकबाल हैदर इन्होंने जाके असगर खान को कागज दिए और उनसे ये काम कराया कि जी आप असलम बेग के पास कर दें क्योंकि हम सियासतदानों पे करना नहीं चाहते।
हुकूमत नहीं करना चाहती इसलिए एहतसाब नहीं होता। ठीक। असगर खान को हाँ। वजह पता चल गई अंसार भाई साहब आपको क्यों किसी जनरल का एहतसाब नहीं हो सकता सर हमारे मुल्क में या नहीं हुआ अभी तक?
देखें देखें पहले तो मैं पहले तो मैं जनरल साहब की एक करेक्शन कर दूं कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर था और उसमें एक शख्स के ऊपर जिम्मेदारी रखी गई थी।
इस पे कुछ कहना चाहेंगे वरना आगे चलें?
जिस तरह 12 मई का प्रिसाइसली सबसे बड़ा कोई ज़िम्मेदार था गवर्नर साहब, उस वक्त के चीफ जस्टिस से मीटिंग की, उन्होंने रिपीटली मीटिंग करते रहे कि हम ऑर्डिनेंस लेके आएंगे और हम ये कल ये जो रैलीज़ हैं नहीं होने देंगे, तो ऑर्डिनेंस के ज़रिए हम रोकेंगे सबको।
जी। हम्म। ठीक।
वो भी जब प्रेसिडेंट से बात हुई उन्होंने कहा नहीं, नथिंग डूइंग, नहीं हो सकता। फिर गवर्नर ने क्या किया, उन्होंने मीटिंग मीटिंग्स करके लॉ एंड ऑर्डर के जितने भी लोग थे, जिसमें चीफ सेक्रेटरी, आईजी, रेंजर सब लोग बैठे, सब ने कहा था कि ये कुछ होने वाला है, आप प्रेसिडेंट से बात करें, उनको कहें कि जी इनको कहें रुक जाएं, एमक्यूएम को
हम्म।
आप बारह मई की बात कर रहे हैं।
ना बारह मई की ना, नहीं नहीं मैं उसकी मैं उसकी भी बात करूँ, नहीं नहीं मैं उसकी भी बात करूँगा।
अच्छा, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं वो पिछली आर्टिकल से, हाँ
अल्ताफ़ हुसैन साहब ने भी नहीं माना और प्रेसिडेंट उस वक्त के मुशर्रफ साहब ने भी नहीं माना। सो प्रिसाइसली सबसे बड़े कोई मैं यही कह रहा हूँ, उसमें ये ये इनका रोल आप इवन चीफ सेक्रेटरी से पूछेंगे उस वक्त के, जो कि पख्तून है basically, and he is not from Sindh, he has nothing to do with MQM.
ये तो इस तो बातें कहा ना अपनी गुफ्तगू में उन्होंने। ठीक। चलें सर मुशर्रफ का फैसला था एग्जीक्यूट तो उसको गवर्नर ने किया ना।
Musharraf और मुशर्रफ साहब, नहीं नहीं आपको नहीं पता, गवर्नर के पास कोई एग्जीक्यूटिव पावर्स नहीं होती।
सर मीटिंग कहाँ हो रही थी?
नहीं नहीं वो तो वो मामला मामला तय करने के लिए नहीं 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 सुने, मामला तय करने के लिए ताकि ये मामला ख़त्म हो, इसकी मीटिंग हो रही थी, नॉट ये नॉट that कि जी मर्डर्स करवाए जाएंगे, जो मेरी इतलात हैं, जो मैं बता रहा हूँ आपको।
कमांड एंड कंट्रोल रूम उधर था वो तमाम डील कर रहे थे कराची की इंतजामिया को उस वक्त में। सर कहा जा रहा है पूरा ऑपरेशन वहां से कंट्रोल किया जा रहा था, रेंजर्स हो पुलिस हो सब उनके मातहत थे, वो डील कर रहे थे सबसे।
नहीं नहीं ऐसा सुने, चलें चलें, देखें देखें, मैं तो मैं तो अपनी ज़िंदगी में कभी गवर्नर से नहीं मिला। मैं on the basis of what the then chief secretary told me, और वो चीफ सेक्रेटरी बहुत ऑनरेबल और बहुत रिस्पेक्टेबल आदमी है। अच्छा, दूसरी बात, जहाँ तक मुशर्रफ की बात, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा precisely one person is responsible for the, और उसके खिलाफ आप प्रोसीड करें।
ठीक ठीक,
सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर प्रोसीडिंग स्टार्ट हुई और ये सबको पता है कि कौन, जिस तरह ये बिल्कुल मैं सौ फीसद गबोल साहब से एग्री करता हूँ कि जनरल मुशर्रफ इम्पॉसिबल था किसी जर्नैल का।
हाँ, वो डायरेक्ट तो नहीं पता चलता किसके कहने पे किया सर।
अच्छा नहीं सुने सुने ना सुने, उनका एहतसाब नहीं हो सकता, कोई टच नहीं कर सकता।
जी
अभी भी उन्होंने शुक्रिया अदा किया कि जिस जहां पे मैंने पैंतीस या या पैंतालीस साल, देखें ये मजाक नहीं होना चाहिए।
नहीं वो ठीक है, वो उसी पैराई में है ना। देखें नहीं मजाक होगा, देखें नहीं नहीं ये गलत है।
अच्छा असगर खान केस में अब सुने, नहीं एक मिनट एक मिनट, असगर खान केस नहीं, अच्छा सर मुझे एक बात सुने ना, नहीं एक मिनट, नहीं मुझे पहले कंप्लीट करने दे, नहीं मेरी बात मेरी बात
देखें जब एक लॉ मिनिस्टर जिसने बनाया वो वजीर बन के बैठा हुआ उसके पास, जिसने बना के मुशर्रफ को दिया कि जी इसको कर,
जी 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 सर जल्दी जरा, ब्रेक का टाइम हो रहा है।
कंप्लीट होने दे, मेरी बात मेरी। अच्छा जहां तक असगर खान केस में वो भी एफआईए के सामने है ना, और उन्होंने एक सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि क्रिमिनल प्रोसीडिंग करें अगेंस्ट टू टू जर्नल्स।
हम्म जी
आप सिर्फ जनरल साहब को ये बोलें कि चलें हम इस्टेब्लिशमेंट को नहीं कह रहे, एक्स सर्विसमैन जो इनकी सोसाइटी है वो कल जाके ये कहते हैं कि जनरल को है प्रोसीड करें, जनरल मुशर्रफ और इन दोनों जनरल को अगेंस्ट, ये कम से कम स्टेटमेंट दिलवा दें सबसे।
हम्म इसका जवाब दे दें साहब, फिर मैं ब्रेक लूं, दिलवा सकते हैं
नेवर नेवर
ये बिल्कुल हो सकता है, ये स्टेटमेंट हो सकती है। लेकिन मैं
तो फिर देख के
कभी नहीं होगा,
चीज बता दूं, मैं अगर मुझसे पूछा जाए मैं कभी ये स्टेटमेंट नहीं होने दूंगा।
क्यों
नहीं होगी ना, मुझे पता नहीं होगी।
क्यों? उसकी वजह मुझे मुशर्रफ से कोई हमदर्दी नहीं है और मैंने उसके बारे में उसके खिलाफ आर्टिकल्स लिखे हुए
जी आप कह चुके हैं, लिखा है।
नहीं आपने उनकी आपने बेग साहब का कहा ना सर, उन, उनका करवा देना उस केस में, कभी नहीं आएगी।
कि इसका होना चाहिए। लेकिन मैं मैं बेकभी कहता हूं ये बड़ी, मैं समझता हूं इससे ज्यादा शैतानियत और ज्यादती हो ही नहीं सकती कि जिन्होंने पैसे वसूल किए वो बैठे हों हुकूमतों में और एक आदमी रिटायर होकर बैठा घर, आप उसका कहने का करें।
ये यानी ना सियासतदानों का एहतसाब हो सकता है इस मुल्क में और ना ही किसी जर्नैल का एहतसाब हो सकता है।
मैं असल चीज यह है,
नहीं नहीं,
ये अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब की जो बात होती है फिर नहीं करना चाहिए, उम्मीद छोड़ दें।
मुझे मैं मैं अंसार अब्बासी से पूछता हूं, मुझे बता दो किसी एक सियासतदान का नाम दे दो जिसको सजा हुई है यहाँ
देखें मैं आपको बताऊं, मैं मैं आपको बताऊं
रिश्वत लेने
एक मुझे
मैं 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 मैं
वाला और
बता दो।
मैं मैं नाम लूँ,
रिश्वत देने वाला दोनों को पकड़ना चाहिए।
आप मौलवी का नाम लेंगे, मौलवी बेचारा अब क्या है,
मैं नहीं नहीं मौल नहीं नहीं, जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी पे चढ़ाया,
यार भुट्टो साहब को फांसी चढ़ा दी, भुट्टो साहब को फांसी चढ़ा
अगर
समझे ना?
दी।
वो इस केस में फांसी ना चढ़ता जुल्फिकार अली भुट्टो सत्तर और केसेस से जिनमें चढ़ जाना था, उसमें बाईस कत्ल थे उस आदमी पे।
उसके नहीं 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 नहीं, आप तीन उसके तीन औलादों को आपने जो है, तीन औलादों को जो है आपने कत्ल किया। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को आप नहीं, आप
यार हमने नहीं कत्ल किया, जिसको जरदारी ने कत्ल किया उसका
सर मैं ब्रेक ले लूं
मैं नहीं कह रहा,
जरदारी ने
प्लीज,
मैं नहीं कह रहा हूं आपने,
जिसको कत्ल किया उसका नाम लो।
सर मैं ब्रेक ले लूं।
मैं आप कह रहे हैं किसने किसने किस सियासतदान को,
गबोल साहब आप दूसरों के
ओ भाई जिसने,
हमारी जो गर्दन है वैसे बड़ी मोटी लगती है ना, सबसे पतली गर्दन हमारी है,
सियासतदान देखें इजी प्रे है।
लेकिन किसी ने हाथ नहीं डाला।
सबसे आसानी से आप, आप हमारी गर्दन को पकड़ते हैं।
देखें
सर, लेकिन होता तो उनका भी नहीं है सर।
पारस, एक चीज ज़हन में रखें,
देखें जब अकाउंटेबिलिटी की बात करें तो
मैं जरा ब्रेक
एक चीज ज़हन में रखें,
अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी की बात किया
बिल होना चाहिए, यही
एक चीज ज़हन में
करें, नहीं ऐसे
बात होती है।
रखें कि आर्मी टेक ओवर करती रही तो ये मसाइल पैदा होते रहे।
ठीक है हम्म ठीक, चल सर मैं ब्रेक ले लूं प्लीज जरा।
अब जब आर्मी टेक ओवर नहीं करती, क्यों नहीं जमहूरियत को ठीक करते?
हाँ
ये असल चीज ये है,
नहीं नहीं माशाल्लाह देखें जनरल मुशर्रफ के ज़माने से हालात बहुत अच्छे हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं उस ज़माने से, उस ज़माने से।
ये बहुत अच्छे हैं, दुश्मन के दुश्मन की खिदमत करे आपकी हुकूमत, आपकी आर्मी को पीछे से छुरा घोंपे और आप कहें कि जी ये खिदमत है, ये अच्छा हो रहा है।
देखें आप मुझे बताएं मुशर्रफ, आप सुनिएगा, मुशर्रफ के ज़माने में छोटी सी बात मुझे करने दें, मुशर्रफ के ज़माने में अल्ताफ हुसैन ने इंडिया में जाके कहा कि सबसे बड़ा तारीख का सबसे बड़ा ये जो पाकिस्तान की क्रिएशन
अंसार अब्बासी, मुझे मुझे अफसोस है इस बात पे।
जी।
का उस वक्त किसका दौर था?
हम्म।
मुशर्रफ का। मुशर्रफ ने इस्लामाबाद से इस्लामाबाद से फॉरेन ऑफिस से कहा गया पाकिस्तान के हाई कमिश्नर को कि उस स्पीच के बाद इसको आप इशाया दें।
हम्म।
मुझे बताएं, ये कोई सिविलियन किसी के दौर में कोई सोच भी सकता था?
देखें, ये
जी सर, अब अब ब्रेक के
कोई
ये
बाद देखेंगे,
सोच भी सकता था?
बात ये बात सिर्फ कहने की है कि
टाइम कम रह गया, अब ब्रेक के बाद
कहने की नहीं,
इशारिया दिया।
देखेंगे सर।
आप अजीज खान
देखें,
सर मैं ब्रेक ले
अगर अगर उसने
अजीज खान से पूछें,
सर
मैं क्यों
हाई
कहा
मे, मेरा खुद भी दिल नहीं कर रहा
कमिश्नर
मैं
अगर
ब्रेक लेने को, लेकिन
क्यों
high
जरूरी है।
उसने कहा तो वो ना, देखो यार,
commissioner high commissioner Aziz Khan से पूछें,
अब ब्रेक के बाद सर यहीं से शुरू करेंगे।
आपने मुझे तो फंसा लिया ना।
आप राय रियाज से पूछें जो उस वक्त प्रेस
मेरी बात सुनो,
राइट पे एक जनरल बैठे हैं, लेफ्ट पे एक
अटैची थे।
मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, अगर अगर
सीनियर सहाफी बैठे हैं। मैं इसलिए पैनल में नहीं आता हूं, मैं आपके लिए आया हूं।
जनरल साहब सर आप ब्रेक लेने दें सर।
मैं नहीं नहीं अगर उसने कहा, उसने बड़ी गलती की, लेकिन आज बैठा हुआ हुक्मरान कर रहा है, क्यों नहीं उसका मुंह तोड़ते आप लोग?
क्या देखें, क्या
जवाब दें।
असल चीज सारी ये है कि वो इंडिया की खिदमत करे, अमेरिका की खिदमत करे, अपनी फौज को पीछे
देखें, मत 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 ऐसे करें।
अब ब्रेक, अब ब्रेक, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक लेते हैं,
से छुरा घोंपे और आप लोगों को नजर ना आए, ये
ये
यहीं से शुरू करेंगे।
कोई बात है?
हाँ, ये या मैं
बिल्कुल सही बात है,
यहां आके आपका दोहरा म्यार नजर आता है,
आपके साथ हूं, या मैं आपके साथ हूं,
बिल्कुल सर, ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़।
ये बिल्कुल गलत है।
इस बात पे मैं आपके
अच्छा बादशाह साहब, आप ब्रेक में आपने दो तीन दफ़ा एक बात की, मैं चाहूँगी ज़रा इसको पहले क्लियर करें। आपने कहा कि लोगों को गद्दारी की तरफ ना धकेले, मुहिब्बे वतन रहने दें, इससे क्या मुराद है? किसको धकेल रहे हैं गद्दारी की तरफ?
ठीक है, देखें, मैं मैंने इस पर कॉलम भी लिखा था। जब क्वेटा का वाक़या हुआ तो मैं खुद एक कंट्रोवर्शियल स्पीच की है अचकज़ई साहब ने, कंट्रोवर्शियल, मैं भी समझता हूँ कि वो स्पीच उस टाइम पे नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन मैं आपको बताऊँ, और इसी तरीके से असफंद यार वली ने कहा अफगान कि मैं अफगान था हूँ या शायद हूँ रहूँगा, अफगानी की बात की।
हम्म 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 हम्म
उन्होंने तो इसलिए की कि हर पख्तून कहता है कि हम अफगान हैं। लेकिन इस लिहाज से एक एक, एक उनका अपना और उनका जो जो आज भी हमारा महकमा माल है, तकरीबन हर पख्तून अपनी कौम अफगान लिखता है पाकिस्तान के अंदर भी।
हम्म जी।
तो मैं ये कहता हूँ कि देखें, पाकिस्तान के लोगों को, हर पॉलिटिकल लीडर को, जिस तरह अभी ये जनरल साहब वक्फे से पहले इवन प्राइम मिनिस्टर को कह रहे थे कि ये साजिश कर रहे हैं इंडिया के साथ मिलके पाकिस्तान के खिलाफ फौज के अगेंस्ट what जो भी है, मैं ये कहता हूँ कि प्लीज़ पाकिस्तान के लोगों को और पॉलिटिशियंस को, ज़ाहिर है उनके पीछे बहुत फॉलोइंग होती है, उनको मत धकेलें आपके जी ये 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 गद्दार हैं और ये पता नहीं किस किस्म के हैं।
हम्म ठीक। हम्म तो कौन धकेल रहा है उनको
आप, मैं यही कह रहा हूँ ना, जो भी धकेल रहा है, जो भी धकेल रहा है,
नहीं कोई
सर?
आप
दगेली नहीं ना
जो
उनको देखें, हमें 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 देखें, ब्लैक की ग्रे से हमें ब्लैक की तरफ लोगों को नहीं लेके जाना चाहिए।
होएगी, तो मैं एक एनालिस्ट हूं, मैं बात कर रहा हूं।
अगर कोई ग्रे में भी हो तो हमें उसको वाइट की तरफ लेके आना चाहिए।
हम्म
मेरी सिर्फ ये दरख्वास्त है कि जाहिर है
हम्म ये पॉलिसी अल्ताफ हुसैन के लिए भी है?
नहीं, अल्ताफ़ हुसैन देखें, उन्होंने तो बड़ा क्लियरली अल्ताफ़ हुसैन ने जो कहा, देखें इस हद तक जो अल्ताफ़ हुसैन ने कहा, That is beyond red lines, red lines से बहुत बियॉन्ड है वो चीज़ें।
हम्म जो अंडरग्राउंड करो उसको माफी है, जो सामने आके कहते हैं उसके लिए माफी नहीं है।
नहीं नहीं देखें, इवन
पारस मैं इस पे
फिर
इवन इवन मैं एमक्यूएम के बारे में बाकी जो लीडर जितने भी इनको है ना, ये अभी भी चूंकि बात हो रही थी गवर्नर की भी, उनकी भी बात हो रही थी। एक तो पहले बात मैं ये कहूँगा, जनरल साहब ने कहा कि इन्होंने आठ कत्ल किए, पता नहीं छः कत्ल किए। मैं
नौ की
जनरल
ये कहूँगा देखें,
नौ
साहब क्या
चलें बीस
नौ के केस
आप एक कम हम्म हम्म
किए, बीस किए, देखें मैं ये कहूँगा please not on the basis of statements.
ठीक,
वहाँ पे कराची की गवर्नमेंट है सिंध की, वहाँ पे नहीं ठीक है ना, वहाँ पे
रजिस्टर्ड कत्ल थे, रजिस्टर्ड थे।
हम्म हम्म हम्म
रेंजर्स हैं, उनके अगेंस्ट आप प्रोसीड करें कि इन्होंने ये कत्ल किए हैं और इस तरह करके चलें, सिर्फ बातों में मत करें।
नहीं,
यही मसला होता है, आप लोगों के बारे में कहते हैं,
मैं सारा वजाहत करूं।
हम्म
प्रूव कोई होता नहीं और वो दूसरे दिन बाहर होता है।
नहीं नहीं, देखिए
वो
आप इसे कितना ए, जी
बात यह, मैंने मैंने ये कहा था कि नौ कत्ल के, एक सेकंड, नौ कत्ल के, मैं एक सेकंड जरा नबील भाई, एक सेकंड,
मैं कुछ नहीं बोलूंगा, दोनों को बोलने दे, क्योंकि मैं जो बोलूंगा आपको, इसलिए मैं कहता हूं कि मुझे अकेला बुलाया करें,
नहीं नहीं सर मैं मौका देती हूँ
एक सेकंड,
मेरे पास बहुत मवाद है।
बिल्कुल नहीं, इसके बाद आपकी बारी है जरा सर
मैं एक चीज़ करूं।
नहीं, मैं नहीं बोलूंगा,
जरा
देखिए मैंने ये कहा था कि नौ कत्ल के केसेस थे जब जनरल मुशर्रफ ने वो कत्ल के केसेस ख़त्म करके उनको बिठाया।
ठीक, हम्म
केसेस और भी बहुत थे और बहुत सारे लोगों पे थे।
हम्म
एनआरओ में सबसे ज़्यादा सबसे पहले एमक्यूएम ने फ़ायदा उठाया, इनकी केसेस की फाइलें ही वहां से गायब हो गई,
हाँ जी
आठ हजार
आठ हज़ार की।
जी जी एट थाउजेंड
सो आज मैं अगर कह रहा हूं और मुझे अगर अब्बास साहब ये ख्वाहिश ज़ाहिर करें कि जी इनके केसेस जो हैं उनको साबित करें या लेके इनकी फाइलें नहीं हैं अभी, लेकिन केसेस रजिस्टर हुए हुए थे, ये मौजूद थे।
ठीक, जरा आप गबोल साहब से जरा पूछना,
अच्छा, अब दूसरी चीज़ मैं बात करूं,
नहीं, लेकिन on the basis of court
उन्हें नहीं दें टाइम sir,
नहीं नहीं
देखें
मैं
जरा उनको
मैं तो रोज बोलता हूँ, इनको बोलने दो,
देखें ना, दूसरी बात हो तो मुझे मुझे वो बात क्लैरिफाई नहीं करने दी, बड़ी इंपॉर्टेंट बात थी जो क्लैरिफाई नहीं करने दी, अंसार ने बात की।
वो भी रोज बोलते चलें चलें, केस हजारों में साबित एक भी नहीं होता।
सो नेचुरली मैं मैं एक चीज़ करूं, देखें मैंने गद्दार नहीं किसी को कहा, मैंने ये ज़रूर कहा है कि आप अगर वो काम करें जिसका फ़ायदा दुश्मन का पहुंच दुश्मन को पहुंचे और अपने मुल्क को नुकसान पहुंचे, आप गद्दार हैं या नहीं हैं, लेकिन आप सज़ा के हकदार हैं, पहली बात।
हम्म हम्म बिल्कुल है, ठीक।
दूसरी चीज़ ये है कि हमें जो बाहर से हमारा दुश्मन है वो हम उसको आइडेंटिफाई करते हैं, पहचानते हैं, हमें उसके खिलाफ लड़ने में वो दुश्वारी नहीं होगी, वो लड़ा जा सकता है।
अच्छा सर, इस बार कौन सजा का हकदार है जरा ये बता दें।
एक सेकंड, एक सेकंड पारस, बात मुकम्मल करने दो। आप बैरूनी दुश्मन के खिलाफ लड़ सकते हैं, लेकिन जो आपकी सफों में और आस्तीनों में बैठे हुए उसका क्या करें? उसको तो आप कह ही नहीं सकते, उसको कहना भी मुश्किल है, लेकिन वो सबसे ज्यादा नुकसान आपको वहां से पहुंच रहा है।
ओके, आईनी मजबूरी है, कहा जाता है। जी गबोल साहब, आप जरा गबोल साहब कुछ बातें करना चाह रहे हैं, कहते हैं मवाद बहुत है उनके पास।
ये चीजें आप देखें, ये कौम को झंझोड़ना है उन्होंने, कौम ने आंखें खोलनी है।
उसके लिए मुझे अकेले बुलाया।
जी प्लीज अब बात कीजिए आप, टाइम है काफी।
अगर आप अपनी सफों में नहीं पहचानेंगे तो आप मार खा जाएंगे।
जी गबोल साहब।
नहीं, मैं जनरल साहब की इस बात को सेकंड करता हूँ जो ये कह रहे हैं कि जो भी बातें इन्होंने की है, बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि
हम्म दो केसेस, हकीम मोहम्मद सईद केस और दूसरा जो अजीम अहमद तारिक का केस था, वो दोबारा रीओपन करने की बात कर रहे हैं इशरतुल इबाद।
नहीं, देखें,
क्या इस तरह मुस्तफ़ा कमाल पे दबाव डालने की ये कोशिश कर रहे हैं? चूंकि कहा जाता है मुस्तफ़ा कमाल भी बहुत सारे राजों के अमीन हैं।
मुस्तफ़ा कमाल, फारूक सत्तार और इशरत इबाद, ये एक ही जिसको कहते हैं ना, हाँ जो भी हाँ हैं, और इनको सब कुछ पता है।
थाली के चट्टे बट्टे हैं। हम्म।
और ये जो असला पकड़ा गया कराची में, इसमें बहुत मदद की है फारूक सत्तार साहब ने, उनको पता था, ठीक है।
जी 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 जी, उनको पता था।
इसी तरह की मदद अब हम मांग रहे हैं, क्योंकि हमें, मैं कराची में अकेला घूमता हूँ, मैं प्राइम टारगेट हूँ कराची में।
हम्म
मेरी किस किस से दुश्मनियाँ नहीं है आपको पता है।
जी
मैंने एमक्यूएम छोड़ा, वो मेरे दुश्मन बन गए। गैंग वॉर से उन, उनके सामने मैं लड़ा उनका खात्मे के लिए, मैं मतलब आपको सब बात पता है। आज वो कराची कराची नहीं है। ये किसको क्रेडिट जाता है?
हम्म
यही इस्टेब्लिशमेंट, जिसको ये इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, जिसको आप लोग इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, हम इसको कहते हैं हमारी फौज।
ठीक है, हम्म हम्म
हमारी फौज ने खुल के कहे ना, हमारी फौज ने कराची में अमन लेकर आई।
ठीक,
अब हमारी फौज ने जब अमन लेकर आई तो उसको कंट्रोवर्शियल बनाने के लिए दो तीन अटेम्प्ट किए मौजूदा गवर्नमेंट ने।
हम्म
अब वो अटेम्प्ट भी आपके सामने है। इस वक्त अल्ताफ हुसैन का बाप बंद हो चुका है।
ठीक,
MQM Altaf is gone, is history now.
हम्म
अब एक नया एमक्यूएम बनाना है।
हम्म
नया एमक्यूएम बनाने के लिए मुस्तफ़ा कमाल और इशरत इबाद के बीच में टॉस हुआ, जिस टॉस में कामयाब जो है नाम आ गया इशरत इबाद का।
अच्छा। अच्छा
टॉस कौन करवाएगा?
वो जिसने करवाना उसे करवा लिया है।
सर, आप कह रहे हैं भी खुल के बात करनी चाहिए, तो बता दें, खुल के बता दें।
नहीं टॉस, नहीं टॉस वाले का नाम नहीं बताऊंगा ना, इसलिए आशा मुझे अकेला बुला। देखिए मैं आपको पता आजकल पैनल में इसलिए नहीं बैठता हूँ।
हम्म
अभी दोनों बात, एक तरफ आपने जनरल को बिठा दिया, यहाँ से खौफ ज़दा हूँ मैं, फिर दूसरी तरफ आपने साफी को
हम तो वैसे भी
चले आपको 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 सोलो भी बुलाएंगे।
बैठा, इनसे खौफ ज़दा हूँ मैं, इनसे खौफ ज़दा हूँ मैं, ठीक
आप
ये
है ना। मैं कुछ बोल दूँ ये मेरे
जाती
नबी
खिलाफ लिख देंगे
नहीं ऐसे।
नहीं नहीं सर,
नबील गबोल को यकीन दहानियां करा
ना, लेकिन ये ऐसे बंदे नहीं है,
अच्छा सर, अब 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 जाती जाती मामलात हैं, आप कह
देते हैं कि भाई तुम महफूज हो एक तरफ से, मेरी दूसरा भाई।
ठीक है ना।
रहे हैं मुस्तफ़ा कमाल और इशरत इबाद के
भाई
हाँ,
दरमियान।
भाई हम जितनी मर्जी बहस करें,
जाती मामला नहीं है, मामला है एमक्यूएम को टेक ओवर करने का।
अच्छा, एमक्यूएम मैंडेट की कयादत का।
एमक्यूएम को टेक ओवर करने के लिए मैंडेट की जो भी क़यादत, देखें अव्वल तो इस वक्त इस वक्त अगर आप पोजीशन पूछेंगे, इलेक्शन अगर आप करा लें तो वोटर जो है वो अल्ताफ हुसैन को ही वोट देगा।
हाँ
लेकिन 2018 में मुझे अल्ताफ हुसैन नजर नहीं आ रहा।
अच्छा,
मैं बार बार कह रहा हूं, 2018 के इलेक्शन में ये ग्रुप बंदी जो हुई है, ये चार ग्रुप बन जाएंगे।
लेकिन इशरत इबाद के बारे में आपने कहा ना कि वो मियां नवाज शरीफ के नुमाइंदे हैं, तो फिर ये मुस्तफ़ा कमाल किसके नुमाइंदे हैं?
नहीं, मियाँ शरीफ के नुमाइंदे बिल्कुल हैं, इशरत इबाद भी हैं, अल्ताफ हुसैन भी हैं।
अल्ताफ हुसैन भी बिल्कुल he is right.
और मुस्तफ़ा कमाल किसके हैं?
Mustafa कमाल दूसरे के हैं, दूसरा जो दूसरी साइड में बैठा हुआ है।
वो दूसरा कौन है? एस्टेब्लिशमेंट?
एस्टेब्लिशमेंट किसको कहते हैं?
सर पता नहीं।
<laughs>
आप हमें अब
ही एस्टेब्लिशमेंट, ठीक है ना जी।
नहीं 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 वो उसका अगर एस्टेब्लिशमेंट दरमियान में होती तो इशरतुल इशरतुल और कहीं नहीं जा सकता, ये बात नहीं है।
ठीक। अच्छा, सलीम सलीम शहजाद एक बात कर रहे हैं। ठीक, सलीम शहजाद ने बड़े यकीन से एक बात की है कि पीएसपी और एमक्यूएम पाकिस्तान जो है ये मिल जाएंगे। बदलते हुए जो ये हालात हैं इसमें आपको ये चीज मुमकिन लग रही है?
देखिए असल में एक्चुअली ये कोशिश की गई कि मुस्तफ़ा कमाल जो है वो फारूक सत्तार के साथ आ, आ, अपनी पार्टी को ख़त्म करे, ज़म करे, जिसमें फारूक वो मुस्तफ़ा कमाल नहीं माना, फारूक सत्तार मान चुके हैं, उन्होंने मान लिया ठीक है।
हम्म अच्छा, मुस्तफ़ा कमाल ने कहा था आए बैठे बैठ के मामला तय करते।
लेकिन मुस्तफ़ा कमाल ने ये कहा कि इनको कहें मेरे साथ आ जाए पीएसपी पे।
हाँ
ये झगड़े में बीच में जो गेंद है ना वो इशरत इकबाल लेकर निकल गया।
हाँ ठीक, जैन साहब मैं आपको मौका
लेकिन एक चीज मैं ऐड कर दूं, एक
<laughs>
देती एक चीज जरा पूछ लूं इनसे।
चीज ऐड कर दूं, सिर्फ एक चीज, मेरे ख्याल के मुताबिक मेरा अपना एनालिसिस है कि इशरत जो है वो लंदन वाली पार्टी के साथ हैं, लंदन है, इसलिए कि वो अल्ताफ हुसैन को मोहसिन भी मानते हैं और ये अल्ताफ हुसैन के साथ उनकी लिंकेजेस की बात भी हो रही है कि ये उनको कॉन्टेक्ट करते हैं,
जी, एमक्यूएम लंदन के साथ गवर्नर रहें या ना रहें, आप कह रहे हैं कि एमक्यूएम लंदन के नुमाइंदा वो रहेंगे।
वो उधर जाएंगे, लंदन के साथ जाएंगे, उसकी
फिर फिर
मैं आपको एक बात बताऊं, आज
सर्वाइवल,
जी
जितने ये एमक्यूएम है ना,
उसकी सर्वाइवल
हम्म
ये सब के राब्ते हैं लंदन से, जितने ये एमक्यूएम सब के सब,
सब सारे कांटेक्ट में तो ड्रामा कर रहे हैं सब।
मासवाए मासवाए पीएसपी,
सब के सब।
तो सर ये
सर पीएसपी के जो दूसरे लोग हैं वो सब राब्ते में हैं सिवाय मुस्तफ़ा कमाल के।
मैं पीएसपी, अच्छा वो होगा मुस्तफ़ा कमाल, ये सही है, ये ठीक।
दूसरों के बारे में तो इंकशाफात आप कर रहे हैं, आपके बारे में भी कुछ इत्तलात हैं और इत्तलात ये हैं कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जा रहे हैं।
अच्छा, मैंने छोड़ा पीपल्स पार्टी कभी?
अच्छा, नहीं छोड़ी आपने?
मुझे तो याद नहीं है।
उसने भी उसने भी अंकल अल्ताफ को कभी नहीं कहा कि वो सिंध असम्बली में
आपने वो कहा था ना कि दो पर्चियां डाली हैं मैंने, गद्दार हैं।
मेरी मोहसिन बेनजीर भुट्टो साहिबा है,
आर्टिकल सिक्स पे करारदाद पास कराई, अब पीपल्स पार्टी का भी किरदार देख ले।
मेरी मेरी मोहसिन शहीद बेनजीर भुट्टो साहब मेरी लीडर थी, हैं और रहेंगी।
आपने दो पर्चियां डाली थी तो क्या पीपल्स पार्टी वाली सेलेक्ट कर ली है? जरदारी साहब के साथ मामला सेट हो गए आपके,
नहीं नहीं, ये तो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताऊंगा,
नहीं तो इनका भी वो अल्ताफ
लेकिन पीपल्स पार्टी को
अनकरीब।
हुसैन इनका भी,
जल्द ज्वाइन कर रहे हैं आप।
नहीं, मैं आप जिस तरह मोहसिन की बात हुई ना, मेरे मोहसिन शहीद बेनजीर भुट्टो साहब ने मुझे सियासत सिखाई है, मेरी मदर पार्टी है पीपल्स पार्टी।
हम्म समझ गए, अकल वालों, अकल वाले इशारों में समझ जाते हैं।
सो पीपल्स पार्टी का भी अल्ताफ हुसैन पीपल्स पार्टी का भी आदमी है।
हम्म
मैंने आपको कहा कि जरदारी साहब, अल्ताफ हुसैन और मियाँ साहब ये एक पेज पे हैं, और ये इसलिए आपको मैंने कहा कि आपने अंकल की बात सुनी, आपने सुना कि बिलावल ने कहा कि जी अंकल अल्ताफ जो हैं वो एक रियलिटी है, और मैंने तो कभी जिंदगी में उनको गद्दार कहा ही नहीं, हालांकि आर्टिकल सिक्स की करारदाद इन्होंने पास करवाई असेंबली में।
ठीक है, बिलावल के अंकल की। हम्म हम्म बिल्कुल ठीक। लास्ट कमेंट सर, आपको गवर्नर का क्या मुस्तकबिल नजर आ रहा है आपको? ये कोई वफाक या सिंध जो है वो इनके इनके कोई अदम एतमाद का इजहार कर सकते हैं इन पे?
ठीक है, गवर्नर का मुस्तकबिल
देखें, पता नहीं, but he has been very lucky throughout. पहले भी बहुत से कहा जाता रहा कि चले जाए चले जाएंगे, लेकिन for the last fourteen years perhaps वो देखें he is governor, इतना इतना लंबा अरसा कोई भी बंदा गवर्नर नहीं रहा।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म वो भी ड्यूअल नेशनल।
बस मैं तो सिर्फ देखें, मैं सिर्फ यही कहूँगा, देखें बीइंग अ पाकिस्तानी जो कि वहाँ पे स्प्लिट होता है, एम क्यू एम चार होती हैं या छः होती हैं या दो होती हैं, जो एक कंसर्न है कि वहाँ पे वायलेंस नहीं होना चाहिए, दहशतगर्दी और सियासत और क्राइम को अलहदा किया जाना चाहिए, जिसके लिए रेंजर्स, जिसके लिए फ़ौज, जिसके लिए सिंध गवर्नमेंट का भी बड़ा पॉजिटिव रोल था और फेडरल गवर्नमेंट का भी।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक। हम्म और हम्म ठीक।
ये ये जो भी कहें, इन सब
वो नहीं है अभी, वो अभी नहीं है,
जनरल
का इन सब का अगर कलेक्टिव
वो अभी नहीं है।
अमजद शोएब साहब, नबील गबोल
इन सब का कलेक्टिव
जब से
साहब और अंसार भाई साहब,
रोल ना होता तो कुछ भी ना होता,
जब से करप्शन और टेररिज्म का अलहदा करने के लिए कहा है, उसको तोड़ने का कहा है, अब
बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम खत्म हो गया। ठीक है,
लेकिन बहुत
नहीं रहा,
बहुत
पॉजिटिव रोल था।
अब नहीं रहा पॉजिटिव रोल।
शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। पारस जहांज़ेब को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।